Good afternoon, everyone. This is Sarvari here. Welcome to Sleepy Radiology classes. And today we are going to discuss about the ultrasound transducer and its types. तो गोइंग थ्रू अगर आप ट्रांसड्यूसर की बात करोगे तो ट्रांसड्यूसर क्या होते हैं? एक अल्ट्रासाउंड डिवाइस का एक अहम चीज़ होते हैं। अल्ट्रासाउंड ट्रांसड्यूसर जो होते हैं वो अल्ट्रासाउंड मशीन का हार्ट भी माना जाता है और इस ट्रांसड्यूसर का जो दूसरा नाम होता है वो है अल्ट्रासोनिक प्रोब। तो ये वो डिवाइस है जो कन्वर्ट करते हैं एक एनर्जी को दूसरे एनर्जी में, मतलब कि यहाँ पर मैकेनिकल एनर्जी जो होते हैं वो कन्वर्ट होते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में और वाइस वर्सा जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो कन्वर्ट हो जाते हैं मैकेनिकल एनर्जी में टू प्रोड्यूस साउंड। तो ये अल्ट्रासाउंड जो डिवाइस होते हैं वो इलेक्ट्रिक एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं और उसके बाद रिफ्लेक्टेड अल्ट्रासोनिक वेव्स को दोबारा टिश्यू से लेके वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके एक अल्ट्रासाउंड इमेज देते हैं। तो मतलब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे अल्ट्रासाउंड के प्रिंसिपल पे, वो एक प्रिंसिपल जो होते हैं उसका वो मेनली होते हैं पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जिसका मतलब है प्रेशर इलेक्ट्रिसिटी। जो अल्ट्रासाउंड के क्रिस्टल्स होते हैं, बेसिकली जो आर्टिफिशियल क्रिस्टल्स होते हैं P Z T, lead zirconate titanate का जो क्रिस्टल्स होते हैं उसको क्या होता है कि उसको हम एक मिनिमम प्रेशर देते हैं जिससे वो क्या बन जाता है, पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल बन जाते हैं। तो उसी इलेक्ट्रिकल क्रिस्टल्स को हम लोग कंप्रेशन या रेयरफ्रैक्शन के माध्यम से इमेज प्रोड्यूस करते हैं। तो अल्ट्रासाउंड में एक बात होती है कि हम जब भी अल्ट्रासाउंड लेते हैं हम बॉडी में अल्ट्रासोनिक पल्स देते हैं और जो हम बदले में रिसीव करते हैं वो है इको पल्स। तो अल्ट्रासाउंड का जो इमेज प्रोडक्शन का मेन प्रिंसिपल होता है वो होता है sending of ultrasonic pulse and receiving of the echo pulse. तो ये सारे चीज़ का जो मेन एंड मेन प्रिंसिपल होता है एक ट्रांसड्यूसर का वर्किंग का, वो होता है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जिसका मतलब है प्रेशर इलेक्ट्रिसिटी। तो हम फॉरवर्ड या रिवर्स पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से ही हम लोग इमेज का तैयारी करते हैं। तो ये आप देख सकते हो कि जब भी बंदा ने एक इमेज ले रहा था थायराइड का, तो यहाँ पर भी बायोप्सी का प्रोसीजर है। तो यहाँ पर नीडल सही जगह में प्लेसमेंट हुआ या नहीं हुआ है, तो इसके लिए एक एक प्रोसीजर होता है जिसमें हम लोग अल्ट्रासाउंड यूज़ कर सकते हैं। तो बात करें तो क्यों हमारे पास एक्सरे भी तो है, सिटी स्कैन भी है, फिर भी हम क्यों अल्ट्रासाउंड में जा रहे हैं? अल्ट्रासाउंड एक वो टाइप ऑफ रेडिएशन है जिसका नाम है नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन। मतलब ये जब भी बॉडी के साथ इंटरेक्ट करेगा ये बॉडी में कोई भी हार्मफुल इफेक्ट नहीं करेगा, तो इसलिए ये सेफ है बॉडी के लिए और इसमें रेडिएशन भी नहीं है। तो इसलिए हम लोग अगर कोई भी हम लोग के पास बायोप्सी केसेस होते हैं तो उस ज़माने में हम लोग ज़्यादातर अल्ट्रासाउंड प्रोसीजर्स में ही करते थे। आजकल क्या हो गया है कि सिटी स्कैन में क्रॉस सेक्शंस देख सकते हैं हम, तो इसलिए हम लोग सिटी गाइडेड बायोप्सीज भी करते हैं, सिटी गाइडेड फ्लोरोस्कोपी भी करते हैं। बट मेरे हिसाब से the best way of biopsy is to undergo with the ultrasound. But बात यह है कि अल्ट्रासाउंड में कुछ सुपरफिशियल लेयर्स, कुछ डीप लेयर्स भी दिखाई नहीं देते हैं, तो इसलिए हम लोगों के लिए we have to switch on to radiation related items और मॉडलिटीज और scanners like CT scan, fluoroscopy and all that. तो next going to the components of transducer. तो एक ट्रांसड्यूसर का मेन हार्ड कंपोनेंट होता है पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल, और पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल का जो साइज होता है वो है 0.5 एम एम थिक होते हैं, और वो हमेशा ट्रांसड्यूसर का जो फेस होता है, मतलब जहाँ से वो बीम रिसीव करते हैं, मतलब towards the direction of the patient में वो रहते हैं। और मेनली जो हमारा आर्टिफिशियल पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स यूज़ करते हैं, क्योंकि नेचुरल भी हमारे पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल है जो है quartz, but the main reason of using the artificial is we can dominate it as per our own self. जो नेचुरल होता है उसका ओन फिजिकल प्रॉपर्टी होता है, केमिकल प्रॉपर्टी होता है, तो हम इसको कंट्रोल नहीं कर पाते अपने हिसाब से, शेप के हिसाब से। तो अगर नेचुरल बंदा होगा तो हम आप उसके हिसाब से उसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो ऑन द अदर साइड उसके, अ, दोनों साइड ऑफ पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल के ऊपर और नीचे में, ऊपर में रहता है ग्राउंड इलेक्ट्रोड, अ, जो हमारा क्या करता है पेशेंट के बॉडी के डायरेक्ट कांटेक्ट में रहता है, तो पेशेंट के बॉडी में जो भी फ्लूइड होता है या कोई भी फ्लूइड सब्सटेंस होगा वो प्रिवेंट करते हैं पेशेंट बॉडी को और वो फ्लूइड इंटरफेरेंस को, ताकि जो ऑपरेटर है उनको कोई शॉक ना लगे due to huge production of current. और बेसिकली वहाँ पर डीसी नहीं, एसी हो, नहीं होता है वहाँ पर, सॉरी डीसी होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा इलेक्ट्रोड होता है वो इनवर्ड की तरफ रहता है, जिसका नाम है हमारा लाइव इलेक्ट्रोड, जो अल्ट्रासाउंड का ट्रांसड्यूसर जो क्रिस्टल होता है वहाँ पर कंटिन्यूअसली इलेक्ट्रिकल सप्लाई करते हैं। साथ ही साथ एंटायर जो, अ, इक्विपमेंट है उसको एक प्लास्टिक हाउसिंग से रैप करके रखते हैं ताकि वो इंसुलेट अच्छे से करे और कोई भी शॉक ना रिसीव करे पेशेंट। उसके बाद डिज़ाइंस में आपको आएगा एक मैचिंग लेयर, जो एक ट्रांसड्यूसर के क्रिस्टल जो होते हैं उसके बराबर नीचे होते हैं ग्राउंड इलेक्ट्रोड के बाद। उसका मेन पर्पस है कि जो भी साउंड आ रहा है वो मैच करना चाहिए। हम सबको पता है कि अल्ट्रासाउंड में एयर या बोन जैसे चीज़ें नहीं दिखाई देते क्योंकि एक्वास्टिक इम्पीडेंस उन चीज़ों का ज़्यादा होता है। बात करिए एक्वास्टिक इम्पीडेंस का, जो भी अल्ट्रासाउंड का इमेज तैयार होता है वो डिपेंड करते हैं एक्वास्टिक इम्पीडेंस पे, जो है एक velocity of the sound into density. तो, अ, जो हमारा, अ, ट्रांसड्यूसर का एक्वास्टिक इम्पीडेंस होता है वो 1 टू 1.4 में रहता है, तो इसी रेंज में जो भी हमारे ऑर्गन्स रहेगा वो दिखाई देगा। तो एयर का जो होता है वो 330 होता है, तो काफ़ी कम होता है, 0.004 का होता है, अ, और जो बोन होता है वो 7.4 है। तो हमारे जो 1 टू 1.4 का क्राइटेरिया मैच नहीं कर रहा है, तो इसलिए हमारा एयर या बोन का टोटल रिफ्लेक्शन या टोटल एब्जॉर्प्शन हो जाते हैं। तो इसलिए आपको अल्ट्रासाउंड में नहीं दिखाई देगा क्योंकि वो मैचिंग लेयर का जो ट्रांसड्यूसर का मैचिंग लेयर है वो मैच नहीं कर रहा है आपका टिश्यू का मैचिंग लेयर के साथ।
तो एक बात याद रखना, मैचिंग लेयर वही चीज़ों को दिखाएगा, वही इमेज को दिखाएगा जो एक ट्रांसड्यूसर मटेरियल का मैचिंग लेयर होता है, उसी के साथ जो टिश्यू का मैचिंग लेयर अगर मैच हो जाएगा तो दिखाई देगा। तो मानो कि बोन सॉरी मसल जो है वो 1.3 है, तो हमारा ट्रांसड्यूसर का कितना है, 1 टू 1.4 मेगाहर्ट्ज़, तो 1.3 वाला दिखाई देगा आसानी से। तो उसके बाद जो आते हैं हमारा पिजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स आते हैं, बैकिंग ब्लॉक। बैकिंग ब्लॉक वो चीज़ होता है जो आ, हमारे अनवांटेड सिग्नल्स को ब्लॉक कर देता है। मतलब कि आपके पास लो सिग्नल्स आ रहा है तो वो सिग्नल आपका बैक बैकिंग जो ब्लॉक होता है वो ब्लॉक कर देगा। और एक्वास्टिक एब्जॉर्बर्स, कोई भी अनवांटेड शॉक वगैरह जो भी आएगा वो सब एक्वास्टिक एब्जॉर्बर शॉर्ट कर लेगा। मेटल शील्ड्स होता है, साथ ही साथ सिग्नल केबल्स होते हैं, डैम्पिंग ब्लॉक होते हैं जो एक बैकिंग ब्लॉक की तरह काम करता है, जो अनवांटेड सिग्नल्स या पल्स को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक ट्रांसड्यूसर का डिज़ाइन है। तो ये है आपका लाइव इलेक्ट्रोड, उसके ठीक नीचे है हमारे P Z T, P Z T के नीचे होता है हमारा मैचिंग लेयर और इसके नीचे होता है हमारा ग्राउंड इलेक्ट्रोड, साथ ही साथ उसके नीचे होगा इंसुलेटर कवर जो हमें प्रिवेंट करेगा फ्रॉम शॉक अगर पेशेंट की बॉडी या कोई भी हम फ्लूइड कॉन्टेक्ट में आते हैं तो। उसके बाद यहाँ पर कोएक्सियल फाइबर केबल होता है जो कंटिन्यूअसली अल्ट्रासाउंड को पावर सप्लाई प्रोडक्ट करते हैं। तो बात करें तो जोन ऑफ the transducer, वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है एक ट्रांसड्यूसर इमेज प्रोडक्शन में। तो दोनों ट्रांसड्यूसर डिसाइड करते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ द बीम क्या है और लेंथ ऑफ द बीम क्या है। तो हमारे पास दो जोन होते हैं, एक होता है फ्रेनल जोन जो है हमारा पैरेलल कंपोनेंट और इसको नियर फील्ड भी बोला जाता है, तो this is Fresnel zone. और दूसरा होता है फ्राउनहोफर जोन जहाँ पर बीम डाइवर्ज हो जाता है, सॉरी, तो यहाँ उसको भी फर जोन बोलते हैं। तो इस जोन में आपके जो रिजोल्यूशन होता है वो डिक्रीज हो जाता है और आप आ, का जो इमेज का स्ट्रक्चर्स होता है वो छोटे हो जाता है। और फ्रेजनल जोन जो होता है वो लॉन्गेस्ट होता है with large transducer and high frequency के। फिर हमारा अल्ट्रासाउंड का जो मोड ऑफ डिस्प्ले होता है वहाँ पर बेसिकली तीन मोड होते हैं। तो पहला वाला जो होता है ए मोड, वहाँ पर आपको स्पाइक जैसे दिखाई देगा और ये वाला मोड बेसिकली ऑप्थेल्मो स्टडीज़ या ईसीजी स्टडीज़ या कोई भी आपको इंटेंसिटी देखना होता है तो बहुत ही हेल्पफुल होता है। दूसरा होता है हमारा बी मोड जो एक डॉट की तरह होता है और वो ब्राइटनेस के ऊपर डिपेंड करते हैं। और ये जो बी मोड है वो मेनली हमारे एब्डोमिनल और जनरल अल्ट्रासाउंड का इमेज देखने में हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट होता है मोशन मोड, वो mainly with respect to motion, तो ये वाला मोड हमारे मेनली कार्डियक स्टडीज़ में होता है। और दूसरा एक होता है टाइम और मोशन को मिला के हमारा हो जाता है टी एम मोड, तो ये भी कार्डियक स्टडीज़, डॉपलर स्टडीज़ में बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो एक अल्ट्रासाउंड के मशीन के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसमें भी आप देख सकते हो कि कुछ कुछ बटन्स होते हैं जो हर किसी को जानना चाहिए। जैसे कि आपको स्टार्ट या स्टॉप करना है मशीन तो आपको फ्रीज बटन दबाना होगा। यहाँ पर है फ्रीज बटन, इसको दबाने से आपका मशीन स्टार्ट हो जाएगा, या आपको बंद करना है तो स्टॉप भी कर सकते हो। ट्रैक बॉल एक होता है, यहाँ पर देखिए ये वाला है ट्रैक बॉल, तो इसी ट्रैक बॉल के माध्यम से आप मेजरमेंट कर सकते हो, लेंथ मेजर कर सकते हो, पॉइंट नेविगेशन कर सकते हो। तो ये एक एनोटेशन मार्कर के हिसाब से काम करते हैं। फिर हमारे पास जैसे कंप्यूटर के जैसे एनोटेशन कीज होते हैं, यहाँ देखिए यहाँ से ट्रांसड्यूसर क्या लगाना है, कौन सा लगाना है, तो हर ट्रांसड्यूसर सिलेक्ट करने के टाइम पे आपको पोर्ट एक्टिवेट करना होगा। अगर पोर्ट एक्टिवेट नहीं करोगे तो ये ट्रांसड्यूसर काम नहीं करेगा। तो मशीन के बारे में जाएगा तो वहाँ पर ऊपर में डिस्प्ले बटन है, यहाँ पर आपको ट्रांसड्यूसर रखने का जगह होता है। ये सब कोएक्सियल फाइबर केबल्स होते हैं। ये जो चीज़ होता है वो है ट्रांसड्यूसर कनेक्शन पोर्ट, इसको कनेक्ट करते ही आपका ट्रांसड्यूसर एक्टिव हो जाते हैं। फिर हमारे पास dual image split screen mode भी होता है, जहाँ पर आप राइट किडनी और लेफ्ट किडनी एक ही साथ एक फील्ड ऑफ व्यू पे ला सकते हो। फील्ड ऑफ व्यू डिसाइड कर सकते हैं, आपकी चार इमेज देख सकते हो या पांच इमेज देखोगे, दो देखोगे, तीन देखोगे। फाइनली आपकी स्क्रीन में जूम ऑप्शंस भी रहता है, तो आप जूम करके आपका मेजरमेंट ले सकते हो। और हमेशा सेव बटन जब दबाओगे उसी सेव बटन से आपका इमेज जो है वो रिकॉर्ड हो जाता है और प्रिंटिंग के लिए तैयार हो जाता है। फिर आपको एक ये जो मैं बात कर रहा था transducer port, transducer choice port आपको एक सिस्टम में होता है। जब भी आप पोर्ट को कनेक्ट करोगे तो आपको स्क्रीन में सिलेक्ट करना होगा कि आप कर्विलिनियर प्रोब यूज़ करोगे या टी वी एस प्रोब यूज़ करोगे। तो ये डिसाइड करने के बाद ही आपका प्रोब जो है वो काम करते हैं। तो ये सब बेसिक की ऑपरेशन है एक अल्ट्रासाउंड प्रोब का। ये है टाइम गेन कंट्रोल, जो आपको डिसाइड करेगा कि अगर मानो कि आपके लीवर, स्प्लीन और स्टोमक वो तीनों एक ही लेवल पे है, तो इमेज क्या करेगा, सिग्नल एक ही साथ देने, देने, दे देगा आपको। तो जैसे म्यूजिक सिस्टम में एम्पलीफायर होते हैं अप एंड डाउन करके, तो आप इस टाइम गेन मोड के द्वारा देखिए यहाँ पर है वो टीजीसी मोड, एम्पलीफायर की तरह अप एंड डाउन करने से क्या होता है कि ये डिसाइड कर देता है कि सेम रीजन में अगर आपके सिग्नल से वो कौन आए, आगे आएगा, कौन बाद में आएगा और कौन पीछे आएगा। तो ये आपको बहुत हेल्पफुल होता है। तो बात करते हैं टाइप्स ऑफ प्रोब्स की। तो हमारे पास आ, पांच अलग अलग टाइप की प्रोब होते हैं। पहला जो होता है कर्विलिनियर प्रोब। तो एक प्रिंसिपल होते हैं कि अगर प्रोब का रेजोल्यूशन अच्छा है और फ्रीक्वेंसी मतलब सॉरी अगर प्रोब का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, जैसे कि सेवन टू फाइव मेगाहर्ट्ज़ होते हैं, तो वो क्या करेगा, बहुत ही कम एरिया कवर करेगा, मतलब सुपरफिशियल एरिया में कवर करेगा और उसका रेजोल्यूशन अच्छा होता है। तो एक कोड होता है कि higher the frequency better the resolution less is the penetration. और दूसरा होता है कि lower the frequency less is the resolution deeper is the penetration. तो अगर आपको ये प्रिंसिपल मैं दोबारा से बोल रहा हूँ, higher the frequency better is the resolution less is the penetration, lower the frequency deeper is the penetration less is the resolution. तो अगर आपको ये प्रिंसिपल से आप डिसाइड कर सकते हो कि आपके जो प्रोब होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी से मालूम कर सकते हो कि आप उस प्रोब के द्वारा सुपरफिशियल स्ट्रक्चर देख सकते हो या आपका डीप स्ट्रक्चर देख सकते हो। तो मेनली जो कर्विलिनियर प्रोब होता है वो है lower frequency three to five megahertz उसका फ्रीक्वेंसी होता है और उसके उसके जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं सिक्स ट्वेंटी होता है। और ये जो प्रोब होता है mainly abdomen scan, deeper structures और OBG obstetric and gyno studies के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं। तो मतलब जो आपके एब्डोमेन स्कैन जैसे कि किडनी, लीवर, ये सब स्ट्रक्चर्स देखोगे तो आपको स्विच करना है आपका ये जो प्रोब होता है कर्विलिनियर प्रोब का। तो ये प्रोब का पहचान, पहचान कैसे होता है, उसके प्रिंट, फुट प्रिंट के जैसा, और इसके जो प्रोब होता है ये ऐसे एक कर्व शेप लेता है, इसलिए कर्वी लीनियर प्रोब बोला जाता है इसको। फिर होता है हमारा फेज्ड एरे या सेक्टर एरे प्रोब्स, जो एक हाई फ्रीक्वेंसी प्रोब होता है, फाइव टू सेवन मेगाहर्ट्ज का होता है। और बेसिकली मैंने क्या बताया, higher the frequency better will be the resolution. उसका रेजोल्यूशन बहुत ही अच्छा आता है, इमेज क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छा हो जाता है, पर वो सुपरफिशियल होता है, ज़्यादा डीप नहीं जा सकते हो। मतलब superficial layer of the skin, thyroid जैसे ऑर्गन्स होते हैं, ब्रेस्ट टिश्यूज, इन चीज़ों के लिए वो बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो ये भी एक ऑब्स्टेट्रिक स्टडीज़ में होता है जब हम टी वी एस ट्रांसवेजाइनल या T R S transrectal studies करते हैं। तो ये है आपके सेक्टर प्रोब जो आपको सुपरफिशियल सेम होता है। तो फिर हमारे पास सेक्टर प्रोब होता है वो जो और भी थोड़ा सा शॉर्टर ही डायमीटर होता है और बेसिकली वो हमें कार्डियक स्टडीज़ में हेल्पफुल होता है। तो इनका जो रेजोल्यूशन होता है वो काफ़ी अच्छे होते हैं और ये काफ़ी एक्सपेंसिव भी होते हैं। उसके बाद प्रोब के कैटेगरीज जो आते हैं हमारे, वो मेन होता है हमारा इंट्रा कैविटियल प्रोब। इंट्रा कैविटियल का मतलब होता है इनसाइड द कैविटी। तो ये जो प्रोब होता है वो आपके कैविटी के अंदर जाएगा, मतलब होलो ऑर्गन्स में। तो ये ज़्यादातर आपके जो कैविटल ऑर्गन्स होते हैं लाइक वेजाइना, रेक्टम, इसोफेगस और ब्लड वेसल्स के स्टडीज़ में अच्छे होते हैं। और बात यह है कि ये जो टी वी एस प्रोब्स होते हैं वो हमारे प्रोब जो टी वी एस होता है वो हमारा बेसिकली हाई फ्रिक्वेंसी प्रोब्स होता है। तो जो हमारा आ, बोलते हैं ना ब्लड वेसल्स में चार लेयर होते हैं, जैसे कि म्यूकोजा, सब म्यूकोजा, मस्कुलरिस, सेरोसा। तो इनर मोस्ट लेयर हमें कभी भी दिखाई नहीं देगा अगर हम सुपरफिशियल प्रोब्स यूज़ करेंगे, जैसे कि फेज्ड एरे या सेक्टर एरे। तो हिडन जो ट्यूमर्स होते हैं वो हाइड हो जाता है। तो हमारा जो इंटर कैविटी प्रोब होता है वो क्या करते हैं, इनसाइड द कैविटी जाता है। तो सबसे पहले हमको क्या मिलेगा, म्यूकोजल लेयर मिलेगा, फिर सब म्यूकोजा जो हिडन ट्यूमर होते हैं उनको डायग्नोसिस करने में या हिडन सिस्ट, पॉलिप्स, इसोफेगस या आपके इंटरनल ऑर्गन्स, कैविटल ऑर्गन्स में वो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। और आजकल टी वी एस प्रोब भी ज़्यादा हेल्पफुल होता है एक ऑब्स्टेट्रिक और गायनेक स्टडीज़ में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और फाइब्रो डिटेक्शन में। प्रेगनेंसी में तो वो बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि वो नियर टू द फीटस जाते हैं और हमको सेकेंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर में ज़्यादा यूज़ होता है ताकि हम फीटल एबनॉर्मलिटीज़ बहुत अच्छे से ज़्यादा रूल आउट कर सकते हैं जो हमें एक कर्विलिनियर प्रोब इस्तेमाल करने से दिखाई नहीं देते हैं। तो ये देख सकते हैं आप वेराइटीज़ ऑफ हमारा टी इंट्रा कैविटियल प्रोब, जैसे कि ये है हमारा टी वी एस, ये है एंडोट्राकियल्स, ये है हमारा टी आर एस।
ठीक है, उसके बाद जो हमारा प्रोब का डिज़ाइन में आ गया वो है हमारा वॉल्यूम प्रोब या थ्री डी प्रोब। तो इस प्रोब में जो प्रोब होता है वो रेडियल डायरेक्शन में स्कैन करता है, मतलब एक थ्री सिक्सटी डिग्री मूवमेंट करके इमेज लेते हैं और ये हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं वो हम थ्री डी में देख सकते हैं। तो ये है डिज़ाइन ऑफ हमारा वॉल्यूम प्रोब या थ्री डी या फोर डी प्रोब। तो थ्री डी और फोर डी में थ्री डी होता है आपको थ्री डायरेक्शनल इमेज देगा और फोर डी जो होता है वो हमारा इन रेस्पेक्ट टू टाइम अभी क्या कर रहा है आ, अंदर में ऑर्गन्स या बेबीज उनका इंफॉर्मेशन मिलते हैं। तो थ्री डी और फोर डी मोस्ट एक्सपेंसिव होते हैं और मेनली ये वॉल्यूम रेंडरिंग इमेज होते हैं, मतलब ये थ्री सिक्सटी डिग्री मूवमेंट करके आपको मल्टी प्लानर प्रोजेक्शन इमेज देगा जिसमें आपको फिटल स्ट्रक्चर, स्केलेटन्स, फिटल का development, everything, even internal organs, हर चीज़ आप देख सकते हो इसकी मदद से। तो एडवांटेज क्या है हमारे थ्री डी में, हम फिटल का एज डिटरमाइन कर सकते हैं अच्छे से, फिटल डेवलपमेंट डिपेंड कर सकते हैं, मल्टीपल प्रेगनेंसीज है या नहीं है, कोई फिटल एबनॉर्मलिटीज है या नहीं है, कुछ स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है यूटेरस में जैसे फाइब्रॉइड जैसे चीज़ें, प्लेसेंटा एबनॉर्मलिटीज, कोई ब्लीडिंग, एक्टोपिक प्रेगनेंसी, ट्यूमर्स, सब कुछ डिटेक्ट कर सकते हैं हमारा थ्री डी में। तो थ्री डी में आपको कोई मोशन नहीं दिखेगा, रेस्पेक्ट टू टाइम नहीं दिखेगा, बट आपको एक फिटल का थ्री डी स्ट्रक्चर देख सकते हो जिसमें आपको रूल आउट हो जाएगा कि before the baby is born whether there is any fetal abnormalities और not. Next is four D. So four D में देख सकते हो आपके अभी with respect to time three D में बेबी क्या कर रहा है, तो ये है देखिए। तो what if we can with respect to time we can record what is happening within the fetus. Next is uh, differences between 2D and 3D. 2D is regular studies only to examine the internal organs, and in 3D we can only do the volumetric studies, but in 4D not only volumetric studies but also the live sessions we can rule out. Next is coming to the uh, probe. The ultrasound probe is also designed to destroy the tumor cells where it will act as an ablation purpose. So we are using the high frequency probes. Here the beam will be not um, uh, diverging, it will be a converging beam and it will directly hit the tumor cell to destroy the tumors. And lastly, we have ultrasound portable machines where uh, we can use these machines for our uh, studies like in the camp area or where we can have only limitation to abdominal scans only. And uh, talking about again uh, coming back to uh, HIFU, high intensity focused ultrasound, means the intensity, the, the frequency of the probe will be so much high. It will be around the range of 15 to 20. As we all know that biological effect of transducer is if you're keeping the transducer at one place, it is going to create an uh, cavitation effect. मतलब अगर आपने uh, उसके जो जो प्रोब होते हैं वो टिश्यू के एक जगह में कंटेक्ट में रखोगे तो क्या होगा, वो टिश्यू को एडजेसेंट हीटिंग प्रोड्यूस करेगा। तो ऐसे ही प्रिंसिपल से लाया है कि अगर हमारा प्रोब का इंटेंसिटी ज़्यादा हो गया है तो हम क्या कर सकते हैं, उसी प्रोब का, का जो बीम होता है वो एक ही पॉइंट में, मतलब हमारे जो टारगेट सेल्स होता है या ट्यूमर सेल्स होता है उसी में हम पॉइंट करके उसी को हम डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। तो इसी प्रिंसिपल से हमारा नया जो प्रोब लॉन्च हुआ है वो है high intensity focus ultrasound probe, क्योंकि आरएफ एब्लेशन भी आपने सुना है, क्रायोथेरेपी सुना है, वहाँ पर क्या होता है कि रेडिएशन का डोजेस चाहिए, तो रेडिएशन डोज बहुत ही हार्मफुल होता है। तो इसलिए हमारे पास हम जो यूज़ कर रहे हैं वो है हाई इंटेंसिटी फोकस प्रोब, जो हमें एक हेल्पफुल करेगा एक ट्यूमर को डिस्ट्रॉय करने में बिना रेडिएशन के। तो, तो ये थी प्रोब के बारे में, अल्ट्रासाउंड प्रोब के बारे में। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, और आपको पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank
तो यह है यहाँ पर एक ट्रांसड्यूसर मशीन, यहाँ ट्रांसड्यूसर पोर्ट आप देख सकते हो। साथ ही साथ ये है हमारे कीबोर्ड, यहाँ पर देख सकते हैं आप वेरियस कीबोर्ड का ऑपरेशंस। ये है टीजीसी, बीम का डायरेक्शन, एलिमेंट्स या ट्रांसड्यूसर एरे कैसे वो काम करती है, और ये है various types of transducers. Design है ट्रांसड्यूसर का, inner design, various applications of transducer है। आगे चल के देखेंगे वेरियस डिज़ाइंस ऑफ ट्रांसड्यूसर और उनकी फ्रीक्वेंसीज। तो व्यूअर्स जाते जाते और एक बात याद रखना, कभी भी ट्रांसड्यूसर को हाथ से मत गिराना, नहीं तो उसका जो पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल है वो टूट जाएगा, और ऑटोक्लेव मत करना, नहीं तो उसका पीजोइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी।